नमस्कार दोस्तों, मैं सुदामा भोरायत आप लोगों का Sanskar Classes पर स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों, तैयार हो जाएं, अब की बार BSTC पार। और आज के जो क्वेश्चन रहने वाले हैं 50 नहीं बल्कि 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। और ये 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। तो एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है, क्योंकि क्वेश्चन देखा और आगे चलते चलेंगे। तो देखिए, बहुत ही लाजवाब रहने वाला। लास्ट में ये जरूर बता के जाना है कि कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, क्योंकि 100 क्वेश्चनों में से आप लोगों ने 70 क्वेश्चन भी सही कर दिए तो यकीनन ही आपका सिलेक्शन श्योर है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए किसे प्रथम संदेश वाहक के रूप में भेजा था? जलाल खां को। ऑप्शन नंबर डी। किसे भेजा था? जलाल खां को। राजस्थान राज्य का अक्षांशीय विस्तार है, तो देखिए ये हो जाएगा आपका 23 डिग्री 3 उत्तर से 30 डिग्री 12 उत्तर तक। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। जो कितने सेंटीमीटर की समवर्ष रेखा राजस्थान राज्य की भूमि को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है? तो 50 बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी कितना होगा? 50। वह जिला जो 100 द्वीपों के क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, 100 द्वीपों के क्षेत्र के नाम से Banswara. Option number B Banswara जाना जाता है। राजस्थान में अल्फीसोल्स मृदा निम्नलिखित में से कहां पर पाई जाती है? अल्फीसोल्स मृदा तो देखिए जयपुर के अंदर पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी कहां पर पाई जाती है? जयपुर में। हरे कबूतर राजस्थान में किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? हरे कबूतर तो देखिए सरिस्का अभ्यारण्य में, जो अलवर के अंदर आप लोगों का पड़ता है, अलवर के अंदर। ऑप्शन नंबर डी कहां पर पड़ता है? अलवर के अंदर। राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश है, तो देखिए आर्द्र दक्षिणी मैदान। ऑप्शन नंबर बी कौन सा होगा? आर्द्र दक्षिणी मैदान। राणा प्रताप सागर बांध स्थित है, तो देखिए चित्तौड़गढ़ में स्थित है। कहां पर? चित्तौड़गढ़ में स्थित है। राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष में लागू की गई? तो देखिए 2005 के अंदर लागू की गई थी। ऑप्शन नंबर सी। देखिए जामसर प्रसिद्ध है, देखिए जामसर जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है। Option number B Jamsar gypsum के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान में भूरी मृदा कहां पर नहीं पाई जाती है? तो देखिए पाली के अंदर नहीं पाई जाती है। Option number D. राजस्थान में लौटते मानसून ऋतु की अवधि है, लौटते मानसून ऋतु की अवधि होगी अक्टूबर से दिसंबर तक। ऑप्शन नंबर सी अक्टूबर से दिसंबर तक। राजस्थान की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार पर कर, पार करती है? कर्क रेखा को कितनी बार पार करती है? दो बार। माही नदी करती है, माही नदी है जो, ठीक है, बिल्कुल सही कर लेना है। और मैं क्या कह रहा हूँ, क्वेश्चनों को देखना और कमेंट जल्दी जल्दी करते रहना। संप सभा की स्थापना किसने की? देखिए गुरु गोविंद गिरी ने। Option number B Govind Guru Giri ने की थी।
निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? निरंजनी संप्रदाय के देखिए संत हरिदास, ऑप्शन नंबर तीन। कौन थे? संत हरिदास थे, ठीक है। राजस्थान का कौन सा किला दुर्ग स्वर्णगिरी के नाम से प्रसिद्ध है? तो देखिए जालौर का किला, ऑप्शन नंबर डी, स्वर्णगिरी के नाम से जालौर का किला। निम्नलिखित में से जयवान नाम है, तो देखिए जयवान किसका नाम है? एक तोप का नाम है। तो जयवान किसका नाम होगा लाडले बच्चों? एक तोप का नाम होगा। देखिए मारवाड़ के राठौड़ वंश का संस्थापक कौन था? देखिए राव सिंह था। कौन था भाई? राव सिंह। गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो देखिए भोराट का पठार स्थित है। कौन सा पठार? भोराट का पठार। देखिए गिलुंड सभ्यता के अवशेष किस युग के हैं? तो देखिए ताम्र प्रस्तुत युग के, ऑप्शन नंबर बी ताम्र प्रस्तुत युग के। जो मुंडियार की ख्याति में किस राजवंश से संबंधित है? तो देखिए मारवाड़ राठौड़ वंश से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किसे मत्स्य संघ का राज प्रमुख नियुक्त किया गया है? मत्स्य संघ का राज प्रमुख धौलपुर का महाराजा को किया गया है, धौलपुर के महाराजा को। जो अहीरवाटी और मेवाती बोलियां किस क्षेत्र में बोली जाती है? एक एक क्वेश्चन बड़ा धमाकेदार है, ये राइट आंसर होगा। देखिए उत्तरी पूर्वी राजस्थान, अपना ऑप्शन नंबर सी, उत्तरी पूर्वी राजस्थान। जाम्भोजी जहां प्रवचन करते थे वह क्या कहलाता है? तो क्या कहते हैं जाम्भोजी प्रवचन करते हैं उसे सथारी बोला जाता है, सथारी है जो। राजस्थान की पहली महिला पायलट कौन थी? फर्स्ट महिला पायलट देखिए नम्रता भट्ट थी। कौन थी? नम्रता भट्ट। छगन बेन ने अपनी सर्वोदय गतिविधियों के लिए राजस्थान का कौन सा क्षेत्र चुना था? जोधपुर की खींचन। कौन सा क्षेत्र चुना था? जोधपुर की खींचन। 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था? तो देखिए जवाहरलाल नेहरू ने किया था। किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने किया था। बरहड़ किसान आंदोलन को संगठित करने वाला राजस्थान सेवा संघ हाटौती की शाखा का नेता कौन था? तो देखिए नैनूराम शर्मा थे। कौन थे? नैनूराम शर्मा, बिल्कुल सही होगा। राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? तो देखिए बाजरा अनुसंधान केंद्र बाड़मेर के अंदर स्थित है। कहां पर है? बाड़मेर के अंदर स्थित है बाजरा अनुसंधान केंद्र। सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिएगा और सही उत्तर का क्या करना है? चयन करना है। ये मिलाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलो इसको तो आप मिलाकर हमें बता देना, वैसे डोंट वरी, लेकिन हम बना मिलाकर बताएं, चलो मिलाकर बता देते हैं। देखिए ताल छापर तो आपके चूरू के अंदर ही है। देखिए शेरगढ़ कोटा के अंदर और फुलवारी के नाल उदयपुर के अंदर, बंद बैराट भरतपुर के अंदर। समझ में आ गया ना? चलिए देखिए नर्मदा परियोजना से राजस्थान का सर्वाधिक लाभांकित जिला कौन सा? नर्मदा से।
बाड़मेर बिल्कुल सही होगा भाई, बाड़मेर होगा। राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी पठारी जाना जाता है, तो देखिए हाड़ौती, कौन सा जाना जाता है? हाड़ौती है जो। राजस्थान के किस कृषि जलवायु प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा होती है? सबसे अधिक वर्षा होती है तो देखिए आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान, आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान। राजस्थान में रामपुरा अंगूचा की खान किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए ये किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? सीसा एवं जस्ता के लिए होगी, ठीक है। राजस्थान में महाराणा प्रताप अड्डा कहां पर स्थित है? महाराणा प्रताप अड्डा उदयपुर के अंदर, स्थापना वर्ष सन पंद्रह सौ उनसठ। एक एक क्वेश्चन को मिस मत करना, ये मत करना कि तेज चलिए, आंखी आंखों में निकालते रहना, ये सोच लेना है कि गलत हुआ है कि ये क्वेश्चन मेरे से सही हो रहा, बस और कुछ नहीं सोचना, ठीक है। चलिए, कुएं एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि सबसे प्रमुख जिला कौन सा है? अलवर होगा भाई, अलवर। कौन सा हो जाएगा? अलवर है जो, ठीक है। बजाज सागर बांध किस नदी पर स्थित है? देखिए माही नदी पर स्थित है, ठीक है ना, माही नदी। देखिए चेपा एक बीमारी है, बिल्कुल रबी की फसलों के लिए, किसकी के लिए? रबी की फसलों के लिए। केला देवी अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? केला देवी अभ्यारण्य सवाई माधोपुर के अंदर है, सवाई माधोपुर। वह जिला युग में जहां लाल व पीली मिट्टी देखिए पाई जाती है, तो देखिए सवाई माधोपुर और सिरोही के अंदर पाई जाती है लाल और पीली मिट्टी। चार्ल्स मैटकॉफ डोट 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 देखिए रेजिडेंट थे, इसका आंसर देख लेना भाई, Delhi, option number D Delhi बिल्कुल सही होगा। राजस्थान में गोपी कृष्ण भट्ट किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो देखिए तमाशा के लिए प्रसिद्ध हैं गोपी कृष्ण भट्ट, तमाशा के लिए। कौन सा किला जौहर स्थल के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा किला जौहर स्थल के लिए प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़ प्रसिद्ध है जौहर स्थल के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा संस्कार जन्म से संबंधित है? तो देखिए जडूला, जडूला जन्म से संबंधित होगा, जडूला। निम्नलिखित में से राजस्थान के लोक जीवन में देखिए नारचरी शब्द किससे संबंधित है? नारचरी शब्द देखिए गृह क्रीड़ा से संबंधित होगा, गृह क्रीड़ा से। लांगुरिया गीत निम्नलिखित में से किस देवी से संबंधित है? लांगुरिया गीत अरे केला देवी से संबंधित है, जो करौली के अंदर है इस देवी का मंदिर। जालौर का ढोल ढोल नृत्य किस शैली में आयोजित किया जाता है? ढोल नृत्य जो देखिए थाकना के अंदर आयोजित किया जाता है, थाकना के अंदर। देखिए चारण साहित्य का प्रसिद्ध ग्रंथ सूरज प्रकाश उसके द्वारा लिखा गया। सूरज प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया है?
बिल्कुल राइट आंसर कर लेना है, करनी दान के जरिए लिखा गया है, करनी दान के जरिए। मेवाड़ी चित्र शैली का सबसे प्राचीनतम चित्र ग्रंथ है, तो देखिए साग याद याद कर लेना आपका सावन, देखिए पड्डिक मनासुत्ती चुन्नी, ऑप्शन नंबर डी है जो, ठीक है। राजस्थान में मीनाकारी की थेवा कला के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? फिफ्टी, अरे प्रतापगढ़ स्थित है भाया। कौन सा? प्रतापगढ़। कि ना थके हैं पांव कभी ना ही हिम्मत आ रही है, मैंने देखे हैं कई दौर और सफर आज भी जारी है। मेवाती बोली राजस्थान के डॉट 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 क्षेत्र में बोली जाती है, अलवर भरतपुर के अंदर बोली जाती है। पिछवाई चित्रांकन की विषय वस्तु क्या है? देखिए शिकार है भाई, विषय वस्तु क्या है? शिकार। राजस्थान में ब्लू पॉटरी कला का संबंध किस जिले से है? ब्लू पॉटरी कला का संबंध जयपुर जिले से होगा भाई, जयपुर जिले से। देखिए नारायणा डॉट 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 जाना माना केंद्र है नारायणा जो, ये हो जाएगा आपका दादू पंथ से। किससे? दादू पंथ से। निम्नलिखित में से कौन सा गढ़ सुदर्शन गढ़ के नाम से भी जाना जाता है? नाहरगढ़ सुदर्शन गढ़ के नाम से जाना जाता है। जोगी महल कहां पर स्थित है? वाह क्या क्वेश्चन है भाई है। अरे जोगी महल तो रणथंभौर के अंदर स्थित है, रणथंभौर। अकबर ने चित्तौड़ के कितने किलों पर देखिए अधिकार किया है अकबर ने? देखिए 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ, option number A. Prithviraj Chauhan तृतीय के पिता कौन थे भाई? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता कौन थे? अरे सोमेश्वर थे भाई। कौन थे? सोमेश्वर थे। गणेश्वर सभ्यता का संबंध किस नदी से है? अरे कांटली नदी से। गणेश्वर सभ्यता का संबंध कांटली नदी से। अकबर की चित्तौड़ विजय के उपरांत मेवाड़ में मुगल शासकों के द्वारा चलाए गए सिक्के कौन से थे? अरे सिक्का एलची थे। कौन से सिक्के थे? सिक्का एलची। मृदा जो पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र में मिलती है, अरे रेतीली मृदा मिलती है, आ, रेतीली। राजस्थान के किस जिले में खस घास उत्पादित होती है? खस घास सवाई माधोपुर और भरतपुर टोंक के अंदर उत्पादित होती है। जो राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र में आदिवासी लोगों द्वारा खेती की जाती है उसे क्या कहते हैं? अरे चिमाता बोला जाता है, उसे चिमाता बोला जाता है। लूनकरणसर लिफ्ट नहर, देखिए लिफ्ट नहरों के नाम से भी जानी जाती है, कंवर सेन के नाम से जानी जाती है, कंवर सेन के। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह द्वारा जुड़ा हुआ नहीं है? जयपुर जुड़ा हुआ नहीं है। कौन सा? जयपुर।
देखिए मंगला बागम और ऐश्वर्या है बाड़मेर के भाई, ये तेल क्षेत्र है। कौन से? बाड़मेर के तेल क्षेत्र है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसका पार्वती बांध भीलवाड़ा जो सुमेलित नहीं है भाई, ठीक है, याद कर लेना। राजस्थान के जिले जो न्यूनतम भूकंप संभावित, देखिए न्यूनतम भूकंप संभावित क्षेत्र है, ये कौन सा हो जाएगा? गंगानगर एवं हनुमानगढ़, बिल्कुल सही कर लेना है। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम आर एस आर टी सी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अरे उन्नीस सौ चौसठ में की गई थी भाई, उन्नीस सौ चौसठ में। पचपंद्रा जिस खनिज की का महत्वपूर्ण उत्पादक है, पचपंद्रा कहां पर है? बाड़मेर के अंदर है भाई। ये हो जाएगा आपका नमक का, नमक जो खाते हो ना आप लोग, वो वाला। निम्नलिखित में से किसकी प्रतिमा रणकपुर के चौमुखा मंदिर में प्रतिष्ठित है? तो देखिए ये होगा आपका आदिनाथ। कहां पर है भाई? आदिनाथ है जो, ठीक है। बीकानेर के जूनागढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? देखिए महाराजा राय सिंह ने करवाया था। किसने? महाराजा राय सिंह ने। झालरापाटन के सूर्य मंदिर की प्रमुख विशेषता क्या है? सूर्य मंदिर की प्रमुख विशेषता हो जाएगी सप्तरथ। कौन सी होगी? सप्तरथ होगी, ठीक है। राजस्थान की प्रथम महिला कौन थी जिन्होंने मंत्रिमंडल में स्थान मिला भाई? ये हो जाएगी आपका कमला बेनीवाल। कौन सी? कमला बेनीवाल। राजस्थान विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन आ, कौन थी? देखिए वो कहते हैं ना कि जिसकी झोली भरी होगी जो इनको देखेगा, है हम जानते हैं भाया। चलिए तो देखिए इसका आंसर क्या होगा? सुमित्रा सिंह, बिल्कुल सही आंसर होगा सुमित्रा सिंह। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? अरे शोभाराम को बनाया गया। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री शोभाराम को बनाया गया है। राजस्थान केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया है? अरे विजय सिंह पथित ने किया भाई, विजय सिंह पथित ने। जो अठारह सौ सत्रह और अठारह सौ अठारह के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी रियासत प्रथम थी जिसने अंग्रेजों के साथ संधि की थी? अरे करौली रियासत थी भाई। कौन सी रियासत थी? करौली। जमुना लाल बजाज एवं कपूरचंद पाटनी किस प्रजामंडल से जुड़े हैं? अरे जयपुर प्रजामंडल से जुड़े हैं, जयपुर प्रजामंडल से। देखिए परोपकारी सभा की स्थापना किसने की? परोपकारी सभा की स्वामी दयानंद सरस्वती, बिल्कुल सही कर लेना भाई, ठीक है। चलिए गैप सागर राजस्थान में स्थित है। गैप सागर डूंगरपुर के अंदर है भाई, डूंगरपुर के अंदर है जो, ठीक है। राम स्नेही संप्रदाय के संस्थापक संत रामचरण के गुरु कौन थे? अरे कृपा राम थे भाई। कौन गुरु थे? कृपा राम। राजस्थान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो देखिए तीस मार्च को मनाया जाता है राजस्थान दिवस, तीस मार्च। रावण हत्या क्या है? एक भी बच्चा छोड़ के मत चलाना। देखिए रावण हत्या बताना, रावण हत्या क्या हो जाएगा, ठीक है। अरे भाया ये हो जाएगा वाद्य यंत्र। क्या होगा? वाद्य यंत्र होगा। नेवरी आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है?
अरे ये टखना पर पहना जाता है, टखना पर नेवरी है जो। वह जिला युग में जहां सागवान के वन पाए जाते हैं, उदयपुर और डूंगरपुर है जो, ठीक है। चलिए देखिए, राजस्थान में सोम कागदर सिंचाई परियोजना कहां पर स्थित है भाई? ये होगी उदयपुर के अंदर स्थित है, उदयपुर के अंदर है जो। निम्नलिखित में से किस स्थान को राजस्थान का देखिए वर्कोआस्क कहा जाता है? ये माउंट आबू, बिल्कुल सही होगा भाई, माउंट आबू। पानी के पक्षियों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अंतरराष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है? अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो प्रसिद्ध है ना, उसके बारे में देख लेना भाई। ये भरतपुर बिल्कुल सही होगा, जहां पर केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भी है। झामर कोटड़ा प्रसिद्ध है किसके लिए? अरे रॉक फास्फेट के लिए प्रसिद्ध है, सभी को पता है भाई। उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? अरे भाया जयपुर के अंदर है, लिख लेना जयपुर के अंदर। निम्नलिखित में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? आना सागर झील खारे पानी की नहीं होगी, आना सागर। जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? प्रतापगढ़ में स्थित है भाई, प्रतापगढ़ में। राजस्थान में उन्नीसवीं पशु गणना किस वर्ष में की गई है? अरे 2012 के अंदर, भूल गए 2012। देखिए किस प्रकार का ऊर्जा संसाधन पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करता है? अरे सौरिक है, सूर्य के जरिए जो होती है। राजस्थान के जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर और नागौर जिले में मुख्य रूप से कौन सी मृदा पाई जाती है? कौन सी मृदा पाई जाती है भाई? अरे मरुस्थलीय मृदा पाई जाती है, सबको पता है। राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी कौन सी है? एकमात्र बारहमासी जो नदी है ना, उसका नाम होगा चंबल नदी है। चलिए, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले की अंतरराष्ट्रीय एवं अंतरराज्यीय सीमा है? अरे ये होगी भाई बाड़मेर की, बिल्कुल सही कर लेना है, Barmer is the right answer. कौन सा भौतिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है? तो देखिए अरावली पहाड़ी, कौन सी कहा जाता है? अरावली पहाड़ी कहा जाता है भाई, ठीक है। राजस्थान निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसका आंसर क्या करना है आप सभी को, मेरे प्यारे प्यारे लाडले बच्चों को सही करना है, प्यारे प्यारे लाडले बच्चों को क्या करना है, सही करना और कमेंट सेशन में जरूर बताना है, समझ गए हो ना। और हाँ, ये मैंने जल्दी इसलिए कराया है क्योंकि इस वक्त कम पढ़ने का वो नहीं है, सिर्फ ज्यादा पढ़ने का टारगेट है, समझ गए हो। आंख ही आंखों में निकालना है, आंख ही आंखों में निकालना है। और हाँ, मैंने पंद्रह मॉडल पेपर, भूल तो ना गए आप लोग, पांच हजार एमसीक्यू, एक भी क्वेश्चन बाहर आ जाए तो गारंटी है, मात्र पचास रुपए में मिल रही है। नंबर ये छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे, इस नंबर पर आपको पैसे डालने हैं पचास रुपए, और ये पांच हजार क्वेश्चन पंद्रह मॉडल पेपर, अब भी मौका है पढ़ लेना भाया, और कमेंट सेशन में ये बता देना कितने क्वेश्चन आप लोगों से सही हुए हैं। Thank you, जय हिंद, जय भारत, वंदे।